हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं विजय पूनिया और आप देख रहे हैं Vijay Education. मैं बात करने आया हूं राजस्थान में जीएनएम काउंसलिंग प्रोसेस के बारे में। तो जीएनएम कोर्स में एडमिशन के लिए सत्र 2023-24 के लिए ऑनलाइन फॉर्म भरे गए थे, जिसमें पचास हजार स्टूडेंट ने अप्लाई किया और अब जीएनएम नर्सिंग डिप्लोमा की काउंसलिंग चल रही है। अभी फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग चल रही है और फर्स्ट राउंड के लिए कॉलेज की चॉइस भरवाई जा रही है। तो सबसे पहले तो हम इसका शेड्यूल एक वीडियो के द्वारा पहले ही समझ चुके हैं और एक बार मैं और आपको बता देता हूं, क्योंकि आज आपके पास अंतिम मौका है, लास्ट चांस है। देखिएगा मेरे दोस्तों, काउंसलिंग का पूरा शेड्यूल क्या है। मेरे दोस्तों, आज है तीन जनवरी और आज तीन जनवरी को ही बच्चों ऑप्शन फॉर्म भरने की लास्ट डेट है। आज आपको दो ऑप्शन भरने हैं, एक तो गवर्नमेंट कॉलेज और प्राइवेट कॉलेजों के जिले आपको भरने हैं। प्राइवेट कॉलेजों के हाईएस्ट आप दस जिले भर सकते हो, ठीक है। और चार जनवरी को आपकी मेरिट लिस्ट आएगी और मेरे दोस्तों उस मेरिट लिस्ट में आप अगर कुछ एडिट करना चाहते हो तो एडिट कर पाओगे। फिर आठ जनवरी को फाइनल मेरिट लिस्ट आएगी और नौ जनवरी से बारह जनवरी के बीच आप प्राइवेट कॉलेजों की चॉइस भर पाओगे। अब आप सोचोगे सर यहां पर भी प्राइवेट कॉलेज और यहां पर भी प्राइवेट कॉलेज, ये दो क्या मामला है? बच्चों अभी जो आप भरोगे ना, ये तो प्राइवेट कॉलेज के जिले भरोगे, प्राइवेट कॉलेज को तो जिले भरोगे और गवर्नमेंट कॉलेज का नाम भरोगे। और यहां आप जो जो जिले भरोगे ना प्राइवेट कॉलेज के, उन जिलों की कॉलेज आपको नौ तारीख से बारह तारीख के बीच भरनी है। क्लियर बात है? तो आज तीन जनवरी है और आज आपको दो काम करने हैं। कौन से दो काम करने हैं जी, है ना? एक तो आपको गवर्नमेंट कॉलेज की चॉइस भरनी है। गवर्नमेंट कॉलेज मैं अभी आपको भर के बता दूंगा। मान लो कोई कॉलेज है गवर्नमेंट जीएनएम कॉलेज जोधपुर, है ना, तो आप इस तरह से आज चॉइस भरोगे। फिर इसी तरह से गवर्नमेंट जीएनएम कॉलेज जयपुर, इस तरह से एक कोई कॉलेज एक नंबर पे, कोई दो पे। तो गवर्नमेंट कॉलेज की तो इस तरह से आपको पूरी चॉइस भरनी है। लेकिन जो प्राइवेट कॉलेज है ना बच्चों, इन प्राइवेट कॉलेज के नाम नहीं भरने हैं आपको, प्राइवेट कॉलेज के केवल जिले भरने हैं। जैसे आपने एक नंबर पे अजमेर भर दिया या दो नंबर पे बाड़मेर भर दिया, तीन नंबर पे जोधपुर भर दिया, जो भी आप जिन जिन जिलों की प्राइवेट कॉलेज लेना चाहते हैं वो जिले आपको भरने हैं।
और गवर्नमेंट कॉलेज भी बच्चों वही कॉलेज टॉप पे भरना जो आपको चाहिए, है कि नहीं? बिल्कुल। अब देखो, पहले मैं भर के बताता हूं आपको और फिर मैं आगे समझाऊंगा। इस वीडियो में मैं सारी जानकारी दूंगा जीएनएम काउंसलिंग की, आगे क्या होगा, कैसे कॉलेज मिलेगी, क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, है ना, पूरी प्रोसेस आपको बताऊंगा, कब तक काउंसलिंग चलेगी, कितनी फीस लगेगी, कॉलेज में एडमिशन होने के बाद क्या होगा, कौन सी जॉब मिलेगी, सारी जानकारी जीएनएम के बारे में मैं आपको दूंगा। क्योंकि बच्चों अपना Vijay Education नर्सिंग का ही सबसे बड़ा संस्थान है, जहां बच्चों को गाइड किया जाता है, मोटिवेट किया जाता है, कैरियर काउंसलिंग होती है, है ना। और साथ ही साथ Vijay Education ऐप के अंदर नर्सिंग के ऑनलाइन बैच चलते हैं, जिसमें बच्चों को पूरे भारतवर्ष के अंदर सबसे कम फीस में पढ़ाया भी जाता है और उन्हें गाइड भी किया जाता है। क्योंकि जानकारी के बिना एक बच्चा एडमिशन लेगा कैसे, है ना। तो इसलिए ये जानकारियां देनी बहुत ही जरूरी है और एक हर एक व्यक्ति का यह फर्ज बनता है कि हमारे बेटे, हमारी बेटियां एक सही ट्रैक पर जाएं, उन्हें सही इंफॉर्मेशन मिले। तो देखिए बच्चों, मैं सबसे पहले आपके सामने अगर बताऊं तो ये क्या है, ये राजस्थान का एसएसओ पोर्टल है। इस एसएसओ पोर्टल पर जाकर के ही तो हमने फॉर्म भरा था जीएनएम का, है ना। एसएसओ आईडी डालोगे, पासवर्ड डालोगे और आप लॉगिन करोगे ना बच्चों, तो लॉगिन करते ही इस तरह से आपका फॉर्म पूरा लॉगिन होगा। एसएसओ आईडी ऐसे लॉगिन होगी। तो इस पे आपको RAJ GNM सर्च करना है। यहां दिख जाए तो बढ़िया, नहीं तो ऊपर सर्च का ऑप्शन आता है, यहां सर्च कर लेना RAJ GNM, है ना। RAJ GNM सर्च करोगे तो कुछ इस तरह से आपका RAJ GNM बच्चों खुलेगा, है ना। बिल्कुल देखिए, तो ये अपनी RAJ GNM जो है साइट है। मैं जैसे ही इस पे क्लिक कर रहा हूं तो हमने जो फॉर्म भरा था ना बच्चों, वो फॉर्म आपको यहां दिख रहा है। देखो व्यू एप्लीकेशन फॉर्म और एडिट एप्लीकेशन फॉर्म और फिल ऑप्शन फॉर्म। तो बच्चों अगर अपना फॉर्म आपने जो भरा था उसको आप अगर एडिट करना चाहते हैं, लगभग आपको दिख रहा होगा, और साथ ही साथ टीम कैप्चर भी करती रहे रुक रुक के, है ना। तो बच्चों यहाँ पे एडिट एप्लीकेशन फॉर्म का ऑप्शन आ रहा है और यहाँ फिल ऑप्शन फॉर्म का ऑप्शन भी आ रहा है। मैं क्या करूंगा बच्चों, मुझे जो है फॉर्म एडिट नहीं करना है, मुझे करना है फिल ऑप्शन फॉर्म पे क्लिक। जैसे ही मैं फिल ऑप्शन फॉर्म पे क्लिक करूंगा, मैंने इस बच्ची की पहले से ही कॉलेज की चॉइस भर दी थी, है ना। लेकिन बच्चों भरनी कैसे है आपको मैं बताता हूं। इस तरह से खुलेगा। यहां पहले आपको जिला भरना है। देखो ये चॉइस है गवर्नमेंट की, देखो गवर्नमेंट कॉलेज प्रायोरिटी, यहां तो गवर्नमेंट कॉलेज भरनी है। जैसे जैसे ऐड करते रहोगे गवर्नमेंट कॉलेज, वैसे यहां पर ऐड होती रहेगी। फिर इधर क्या है देखो, ये है PRIVATE COLLEGE DISTRICT PRIORITY। यहाँ आपको PRIVATE COLLEGE के जिले भरने हैं। जिलों में भी जो सबसे पहले भरना चाहते हो उसे पहले टिक करना। दो नंबर पे टिक करोगे तो वो दो नंबर पे भरा जाएगा। जैसे मैंने PRIVATE COLLEGE का जिला, मेरे को सबसे पहले तो जोधपुर के कॉलेज चाहिए, मैंने एक नंबर पे जोधपुर भरा। जैसे मुझे दो नंबर पे चाहिए, मान लेते हैं कि मुझे दो नंबर पे चाहिए बाड़मेर के, तो मैंने दो नंबर ये लो जी यहाँ पे बाड़मेर भर दिया है ना, ये लो जी, है कि नहीं। तो वो तो मेरी इच्छा है, मैं जहां का भी भरूंगा, है ना। तो जो भी जित आप हाईएस्ट दस भर सकते हो, एक भरो, दो भरो, पांच भरो, दस भरो, है ना। तो ये मैंने PRIVATE भरा और ऊपर अब जैसे मैं गवर्नमेंट भरता हूं, देखो मैंने पहला जिला भरा, कौन सा भरा जी, जैसे मैंने अजमेर पे क्लिक किया तो मैं अजमेर पे जैसे ही क्लिक करूंगा तो यहाँ अजमेर के दो गवर्नमेंट कॉलेज हैं, दोनों आ जाएंगे कि भाई अजमेर में एक केकड़ी वाला है और एक मेन अजमेर का है। तो मुझे कौन सा भरना है, जैसे मान लो मुझे, मुझे मेन भरना है, मेन आ गया। अब यहाँ एड पे क्लिक करना है, एड पे क्लिक करोगे ओके लिखा हुआ आएगा, ओके करते ही अजमेर का कॉलेज ये देखो नीचे ऐड हो गया है ना। ये देखिए अजमेर का कॉलेज आ गया कि नहीं आ गया, बिल्कुल आ गया जी। इसी तरह से मेरे को सारे कॉलेज भरने हैं। अब मान लो दो नंबर पे मुझे भरना है भरतपुर का गवर्नमेंट कॉलेज, भरतपुर पे मैंने क्लिक किया है ना, ये कॉलेज खुला और ऐड कर दिया। बच्चों राजस्थान के सारे जिलों के अंदर गवर्नमेंट कॉलेज नहीं है। राजस्थान में कौन कौन से गवर्नमेंट कॉलेज है वो दिखा देता हूं मैं आपको, देखो है ना। पहला ही गवर्नमेंट कॉलेज एक तो है आपका बाड़मेर के अंदर है ना, दूसरा आपका जोधपुर के अंदर है गवर्नमेंट कॉलेज एमजी हॉस्पिटल, तीसरा आपका पाली के अंदर है गवर्नमेंट कॉलेज पाली, इसके बाद जयपुर में है school of nursing SMS hospital Jaipur, फिर अगला भरतपुर के अंदर है, दिख रहा है भाई पूरा, हाँ ओके। इसके बाद भरतपुर में है, भरतपुर में आपका आरबीएम हॉस्पिटल भरतपुर, जालोर के अंदर है, है ना, college general nursing and midwifery training centre Jalore, फिर बीकानेर के अंदर आपका पीबीएम हॉस्पिटल बीकानेर, फिर अलवर के अंदर है राजीव गांधी हॉस्पिटल अलवर, फिर चित्तौड़गढ़ के अंदर है आरएमआरएस गवर्नमेंट हॉस्पिटल चित्तौड़गढ़, फिर कोटा में है government college MBS hospital Kota, फिर सीकर के अंदर है एसके हॉस्पिटल सीकर, फिर गंगानगर के अंदर है school of nursing government hospital Shri Ganganagar, Udaipur में एमबी गवर्नमेंट हॉस्पिटल उदयपुर, अजमेर के अंदर एक तो आपका मेन है जेएलएन जवाहरलाल नेहरू हॉस्पिटल अजमेर, और एक अजमेर के केकड़ी के अंदर है, है ना, गवर्नमेंट मॉडल नर्सिंग इंस्टीट्यूट है, ये आपकी केकड़ी अजमेर में है, जो कि अजमेर से थोड़ा साठ सत्तर किलोमीटर दूर है। इसके बाद भीलवाड़ा के अंदर है ये आपका एमजी हॉस्पिटल भीलवाड़ा। ये आपके गवर्नमेंट कॉलेज है बच्चों। ये कौन से कॉलेज हैं? ये जीएनएम के गवर्नमेंट कॉलेज हैं। अब आप चाहो तो सोलह के सोलह भर दो, और आप चाहो तो दस भरो और आप चाहो तो एक भरो। अब आपके जो नजदीक है उसे नंबर एक पे भरना भाई, जो थोड़ा दूर है उसे दो नंबर पे, फिर और दूर है तो तीन नंबर पे, ऐसे भरना है। अब मान लो आपने यहाँ कॉलेज भरे, बात को समझना। तो बच्चों जैसे अब आपने तो भरे, लेकिन यहाँ भर दिया मान लो जोधपुर दो नंबर पे, मुझे जोधपुर एक नंबर पे लेके जाना है तो कैसे ले जाऊंगा? इधर देखो, ये तीर के निशान दिख रहे हैं। किसी भी कॉलेज को ऊपर ले जाना हो तो ऊपर वाले तीर पे क्लिक करो, नीचे ले जाना हो तो नीचे वाले तीर पे क्लिक करो, डिलीट करना हो तो डिलीट पे क्लिक करो। जैसे मुझे इसे ऊपर ले जाना है, ये लो जी, जैसे ही मैंने इस तीर पे क्लिक किया जोधपुर एक नंबर पे चला गया, ये देखो। अब मान लो मान लो कि मुझे जयपुर जो है, ये जयपुर का कॉलेज है, जयपुर मुझे ये चार नंबर पे है, मुझे जयपुर लेके जाना है दस नंबर पे, है ना। तो मैं देखो ये क्लिक करता हूं, या चार पे है जयपुर, तो मैं एक बार क्लिक करूंगा, पांच पे गया, फिर छह सात आठ नौ और दस, है ना। अब ये देखो, देखे बच्चों, है ना, ये आपका जयपुर काफी नीचे आ गया। कहाँ गया भाई? अच्छा, जयपुर पे क्लिक नहीं किया था, किसी और पे कर दिया। तो एक दो तीन, है ना, ये देखिए, है ना, जयपुर के ऊपर, जयपुर कहाँ पे है? ये रहा जयपुर, पांच पे आया, फिर पांच पे क्लिक करो, जयपुर छह पे गया, फिर छह पे क्लिक करो, सात पे गया, फिर सात पे क्लिक करो, आठ पे गया, फिर आठ पे क्लिक करो, नौ पे गया, फिर नौ पे क्लिक करो, ये लो जी दस पे आ गया। तो इस तरह से बच्चों आप कोई भी कॉलेज को ऊपर नीचे कर सकते हो। अब मान लो मेरे माइंड में आया कि भाई मुझे तो उदयपुर नहीं लेना, तो उदयपुर का डिलीट कर दो। ये लो जी, डिलीट पे क्लिक किया, हो गया डिलीट, है ना। मुझे उदयपुर वापस भरना है, ये लो जी मुझे उदयपुर भरना है, तो कैसे भरूंगा? ये उदयपुर पे क्लिक किया, इधर कॉलेज पे क्लिक किया, इधर एड पे क्लिक किया, है ना, ये लो जी ओके पे क्लिक किया, ये लो जी उदयपुर एड हो गया, ये लो, है ना, ये अपना उदयपुर एड हो गया, है कि नहीं। उदयपुर, भीलवाड़ा, अजमेर, अजमेर, गंगानगर, सीकर, कोटा, चित्तौड़, जयपुर, अलवर, बीकानेर, जालोर, भरतपुर, पाली, बाड़मेर और जोधपुर। कितने कॉलेज है जी टोटल? कॉलेज टोटल है सत्रह, सोलह या सत्रह कॉलेज है बच्चों आपके, आप देख सकते हो, है ना, ये आपके कॉलेज है ना, ये आपके सामने ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, है ना, ये आपके सामने कॉलेज है भाई साहब, है ना बच्चा, बिल्कुल जी बिल्कुल। अब देखिएगा बच्चों, यहां पे देखना आप, अब मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ बच्चों, मैं तो इस स्टूडेंट का एक नंबर पे कर रहा हूँ कोई कॉलेज, वो कर दिया मैंने एक नंबर पे। अब देखो बच्चों, अब मैं एक काम कर रहा हूँ, मैं PRIVATE COLLEGE इस स्टूडेंट का सेलेक्ट कर लिया मैंने, जितना भी मुझे करना था मैंने कर लिया। अब मैं नीचे स्क्रॉल करूंगा। अब नीचे काउंसलिंग फीस कितनी है, पाँच सौ रुपये, इस पे मैंने क्लिक किया है ना। अब मैं कर रहा हूं फाइनल सेव। मैं क्या कर रहा हूं, फाइनल सेव। फाइनल सेव पे क्लिक करते ही सेव हो जाएगा। कर दूं है ना, फाइनल सेव कर दूं क्या सर? कर ही दो, कर दूं, ओके। हमारी टीम भी कह रही है सर फाइनल सेव कर लो। ये लो जी, ये लो जी। जैसे ही फाइनल सेव पे क्लिक करोगे एक बार फिर से आपके सामने ये लिस्ट आएगी, सात आठ नौ दस ग्यारह बारह है ना, चौदह पंद्रह सोलह है टोटल, है ना। हाँ, और ये PRIVATE COLLEGE भी दिख रहा है। अब बच्चों देखो यहां लिखा हुआ आ रहा है क्लिक टू पे, पैसा भरो, बिना पैसे ये थोड़ी ना अपने को इजाजत देंगे। तो पांच सौ रुपए का पेमेंट होते ही कॉलेज सबमिट हो गए। क्लियर बात है कि नहीं? बिल्कुल क्लियर है, सिंपल सा मेथड है, मुझे लगता है समझ आ गया होगा आपको। तो बच्चों ये पूरा है आपका, आज रात बारह बजे से पहले पहले ये काम आपको कर लेना है। कर लिया तो बहुत बढ़िया बात। अगर आपने कॉलेज की चॉइस भर दी है तो बहुत अच्छी बात है, अगर चॉइस में गलती कर दी है तो, तो बच्चों कल, कल है चार जनवरी, चार से लेकर छह जनवरी के बीच एक मेरिट लिस्ट आएगी और उस समय आप एडिट भी करवा पाओगे। क्लियर? फाइनल मेरिट कब आएगी? आठ तारीख को। तो क्या सर आठ जनवरी को हमें कॉलेज मिल जाएंगे क्या? अरे नहीं, आठ को तो अभी एक लिस्ट आएगी कि इन इन बच्चों ने काउंसलिंग के लिए अप्लाई किया है। फिर नौ तारीख को PRIVATE COLLEGE की चॉइस भरवाएंगे ये लोग, है ना। अब कॉलेज आपको मिलेंगे लगभग सोलह या सत्रह जनवरी को, अलॉटमेंट में अभी टाइम है, सोलह सत्रह जनवरी को अलॉट होंगे। क्लियर बात है? बिल्कुल क्लियर। अब सर डॉक्यूमेंट कौन से चाहिए बता दो। देखो बच्चों, अगर बात अपन डॉक्यूमेंट की करें तो फिलहाल अभी तो कोई कागज की जरूरत नहीं है, है ना। लेकिन भाई साहब जब आप एडमिशन लेने के लिए जाओगे ना कॉलेज के अंदर, तब तो डॉक्यूमेंट चाहिएंगे। मेन मेन कागज बता रहा हूं क्या क्या चाहिएंगे। सबसे मेन तो आपका दसवीं की मार्कशीट, ओके, फिर अपनी बारहवीं की मार्कशीट, इसके अलावा माइग्रेशन प्रव्रजन प्रमाण पत्र बोलते हैं इसको, इसके अलावा टीसी, इसके अलावा सीसी चरित्र प्रमाण पत्र है ना, जो बच्चा किसी ने प्राइवेट बारहवीं करी है तो टीसी की जरूरत नहीं है, है ना। इसके बाद में और आपका आधार कार्ड और बच्चों आपका फोटो है ना, और आप अभी जो काउंसलिंग करवा रहे हो ना, इस काउंसलिंग में जो भी पेमेंट वगैरह करोगे तो उस पेमेंट की स्लिप है ना। इसके अलावा जो आपने फॉर्म भरा है बच्चों, इस फॉर्म का प्रिंट आउट है ना, और इसके अलावा आपका जाति प्रमाण पत्र या ईडब्ल्यूएस, और कोई बच्चा दिव्यांग है तो उसका दिव्यांगता प्रमाण पत्र है ना, और इसके अलावा मूल निवास, मूल निवास प्रमाण पत्र, ये कागज आपके पास होने चाहिए भाई साहब। दसवीं की मार्कशीट, बारहवीं की मार्कशीट, माइग्रेशन, टीसी, चरित्र प्रमाण पत्र, आधार, फोटो कम से कम चार, काउंसलिंग की स्लिप, फॉर्म का प्रिंट आउट, जाति, ईडब्ल्यूएस या दिव्यांगता, मूल निवास, ये कागज आपके पास होने चाहिए। और 16 या 17 जनवरी को कॉलेज आपको अलॉट होंगे, लेकिन अलॉटमेंट से पहले 9 जनवरी को आपको क्या करना है बच्चों, 9 जनवरी को आपको प्राइवेट कॉलेज फिल करने हैं। प्राइवेट कॉलेज क्या करने हैं बच्चों, फिल करने हैं, है ना। और बच्चों आपका 16 या 17 को आपकी जो काउंसलिंग का फाइनल जो अलॉटमेंट का सिस्टम है वो आपको 16 या 17 जनवरी को पता चलेगा। क्लियर है बच्चों? बिल्कुल जी बिल्कुल। तो बस ये बात है मेरे दोस्तों, ये डॉक्यूमेंट चाहिएंगे और सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट चाहिएंगे। कैसे? ओरिजिनल डॉक्यूमेंट और प्रत्येक डॉक्यूमेंट की 3 फोटोकॉपी। अब सर कुछ शपथ पत्र भी चाहिएंगे क्या? हाँ जी, आपको कुछ एफिडेविट भी बनाने पड़ेंगे। शपथ पत्र स्टाम्प पेपर के ऊपर एफिडेविट। एफिडेविट अभी नहीं बनाने हैं बच्चों, एफिडेविट बाद में बनाने हैं। एंटी रैगिंग है, है ना, हेल्थ है, इसके अलावा भी गेप है, और भी कुछ एफिडेविट है। जो भी चाहिएंगे बच्चों वो मैं आपको बता दूंगा, अभी जल्दबाजी है, अभी बताने की जरूरत नहीं। एफिडेविट आधे घंटे में बन जाता है, स्टाम्प पेपर पे कुछ लिखवाना होता है, वो मैं बता दूंगा आपको, है ना। बिल्कुल जी। तो मेरे प्यारे साथियों ये जानकारी थी, है ना, मैंने आपको बता दिया। राजस्थान में जीएनएम की काउंसलिंग चल रही है, है ना। जो जिन भी बच्चों ने कॉलेज की चॉइस भर दी है अच्छी बात, जिन्होंने नहीं भर दी है तो वो उनको भरनी है भाई साहब। आज लास्ट मौका है आपके पास गवर्नमेंट कॉलेज की चॉइस भरने का। अब सर प्राइवेट कॉलेज की चॉइस कब भरनी है? तो 9 जनवरी को। तो सर हमें तो पता ही नहीं अच्छे प्राइवेट कॉलेज कौन से हैं, मैं बता दूंगा, आप चिंता मत करिए, है ना। बिल्कुल जी। अब देखिए बहुत सारे बच्चे मेरे को यह भी पूछ रहे थे कि सर जीएनएम के अगर किसी कॉलेज में एडमिशन हो गया है ना। और सर वहाँ अगर अच्छी फैकल्टी ना हो या चीज़ें हमें समझ नहीं आए तो क्या Vijay Education हमें ऑनलाइन भी पढ़ाएगा? जी हाँ, Vijay education GNM first year के लिए, जीएनएम सेकेंड ईयर के लिए ऑनलाइन क्लासें चलाता है। पूरी की पूरी जीएनएम की स्टडी हम लोग यहाँ पे हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम में बच्चों को पढ़ाते हैं और इसके बाद जो भी नर्सिंग की भर्तियां आती है उसकी भी हम तैयारी करवाते हैं। और साथ ही साथ मेरे दोस्तों BSc नर्सिंग कोर्स में एडमिशन दिलाने के लिए जो एंट्रेंस एग्जाम होता है उसकी हम बहुत ही अच्छी तैयारी कराते हैं। पूरे राजस्थान ही नहीं, यूपी है, बिहार है, एमपी है, हरियाणा के बच्चों को भी हम पढ़ाते हैं। अब देखिए बच्चों, मैं आपको बताना चाहता हूं, आप अगर विजय परिवार से जुड़ना चाहते हो, आपका कोई रिश्तेदार है ना, कोई रिलेटिव, कोई क्लासमेट BSc नर्सिंग प्रवेश परीक्षा की तैयारी करना चाहता है तो जरूर आप उन बच्चों तक ये आवाज पहुंचाना। अगर हम आपके लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं तो आप भी विजय परिवार को थोड़ा सपोर्ट जरूर करना, अगर हमारी जानकारी आपको अच्छी लगती है तो। और सुनिएगा, कुछ मेरे से बच्चे पूछ रहे थे कि सर जो आर्ट के बच्चे हैं और जो साइंस के बच्चे हैं इनके बारे में थोड़ा बताइएगा, क्या सर आर्ट्स के बच्चों को गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगी नहीं क्या? देखो बच्चों, अभी पहले ये बात बोलना जल्दबाजी है, लेकिन मैं एक चीज जरूर बोलूंगा, मैं एक बात जरूर बोलूंगा, साइंस और जो अदर स्टूडेंट है, अदर में सारे आ गए, आर्ट्स वाले भी आ गए, कॉमर्स वाले भी आ गए, एग्रीकल्चर वाले भी आ गए। साइंस में मैं बात केवल बायोलॉजी की कर रहा हूं, पीसीबी की, मैथ वाले बच्चे भी अदर्स में आएंगे, ठीक है ना, बिल्कुल। अब देखिएगा, बात कुछ ऐसी है बच्चों, बात कुछ ऐसी है कि कॉलेज वाला जो मामला है, ठीक है ना, कैसे भरें कॉलेज, तो सुनिए, यहां पर भी बॉयज और गर्ल्स, इनका भी मैं अलग से क्राइटेरिया बना दूं, ये गर्ल्स के लिए और ये बॉयज के लिए। एक आइडिया दे रहा हूं आपको बच्चों, है ना, ये गर्ल्स के लिए और ये बॉयज के लिए। कॉलेज कैसे भरें, किन किन चीजों का ध्यान रखें, वो बता रहा हूं मैं। देखो बच्चों, बात यह है कि अगर कोई बायो का गर्ल्स कैंडिडेट है, है ना, और उनके परसेंटेज, उनके परसेंटेज जो हैं वो जनरल, ओबीसी, एमबीसी और ईडब्ल्यूएस, इन चार कैटेगरी में अगर उनके परसेंटेज बच्चों कितने से ऊपर हैं, जो है मेरे दोस्तों 80 प्लस है, 80 प्लस है, तो उन्हें पहले कौन से कॉलेज भरने हैं? गवर्नमेंट कॉलेज। टॉप पर गवर्नमेंट कॉलेज भरने हैं और लगभग 10 से लेकर के 15 गवर्नमेंट कॉलेज भरने हैं। क्लियर है? बिल्कुल क्लियर है। अब देखिएगा, इसके बाद में प्राइवेट भरने हैं कि नहीं भरने हैं? भाई साहब प्राइवेट भी भरने हैं गवर्नमेंट के नीचे।
गवर्नमेंट के नीचे प्राइवेट भी भरने हैं, लगभग दस कॉलेज। अब देखो दस भर सकते हो, बीस भर सकते हो। और अगर जनरल, ओबीसी, एमबीसी और ईडब्ल्यूएस की जो बायो की लड़कियां हैं जिनके नब्बे से ऊपर परसेंटेज है, नब्बे प्लस परसेंटेज है, तो उनको क्या करना है सर? उनको केवल गवर्नमेंट भरने, only government college, only government college, है ना। नब्बे प्लस अगर है जनरल में, ओबीसी में, एमबीसी में, ईडब्ल्यूएस में बायो की बच्चियों के, तो वो केवल गवर्नमेंट कॉलेज भरें, लगभग दस से बारह कॉलेज भर दें। बात क्लियर है? बिल्कुल क्लियर है जी। अब सुनिएगा, अब बात करता हूं मैं लड़कों की। अगर लड़कों के सेम इसी कैटेगरी के अंदर, सेम इसी कैटेगरी में अगर लड़कों के नंबर बच्चों, है ना, अगर लड़कों के नंबर कितने हैं भाई साहब, लड़कों के नंबर जो है 95 से ऊपर हैं, तब तो उन्हें केवल कौन से भरने हैं? ओनली गवर्नमेंट कॉलेज, बायो के लड़कों की बात कर रहा हूं। और अगर उनके 95 परसेंटेज से कम है, है ना, इधर भी मैं ऐसे लिख देता हूं नब्बे से कम, नब्बे से कम, नब्बे से कम प्रतिशत है अगर, तो गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों ही भरने हैं, ऐसे लिख देते हैं ना। हाँ, अब इधर पंचानवे से कम है अगर बायो के लड़कों के, तो उन्हें पहले तो भरने हैं गवर्नमेंट कॉलेज, है ना, और फिर नीचे कैसे भरने हैं भाई साहब? Private college, private college. Clear बात है? बिल्कुल। अब मैं बात कर रहा हूं आर्ट्स के बच्चों की। आर्ट्स की जो गर्ल्स हैं, अगर इनके पंचानवे से ऊपर परसेंटेज हैं तब ये गवर्नमेंट भरें, लेकिन मैं तो साथ में कहूंगा प्राइवेट भी भरें, थोड़े बहुत भी भरें, भले ही दस ही भरें, है ना। और जो लड़के हैं, भले ही कोई भी कैटेगरी हो, है ना, लड़के हैं अगर लड़कों के 98 से ऊपर हैं तो गवर्नमेंट भर सकते हैं, केवल मिल भी सकती है, है ना। और लड़कियों की अगर मैं बात करूं 95 से ऊपर है, अगर केवल गवर्नमेंट भरें तो भी ठीक है, भर सकते हैं। लेकिन आर्ट्स के बच्चों का एक मैं यहाँ पे जो है बड़ी बात कहना चाहता हूं आर्ट्स के बच्चों की, कि भाई साहब क्या है कि इस बार बच्चों जो बोर्ड है ना, वो बोर्ड बायोलॉजी के बच्चों को बहुत ज्यादा प्रायोरिटी पे रखेगा। जब कोई सीट खाली हो जाएगी और बायो का बच्चा अवेलेबल नहीं होगा ना, तब आर्ट्स के बच्चों को कॉलेज देंगे। इसलिए आर्ट्स के बच्चों के लिए एक मेरा सुझाव भी है जो मैं यहाँ पे बताना चाहता हूँ बॉयज और गर्ल्स दोनों के लिए। मेरा सुझाव यह है कि आपके चाहे कितने भी परसेंटेज हो, साठ हो, पैंसठ हो, पचास हो, है ना, आप टॉप पर तो क्या कर लेना, टॉप पर जो है गवर्नमेंट कॉलेज भर देना। कौन से कॉलेज भरना? गवर्नमेंट कॉलेज, है ना। इसके बाद नीचे आपको कौन से कॉलेज भरने हैं भाई? PRIVATE COLLEGE. आर्ट्स के बच्चों को PRIVATE COLLEGE थोड़े ज्यादा भरने हैं। अगर किसी आर्ट्स के बच्चे के 90 से कम है परसेंटेज, तो ऐसे आर्ट्स के बच्चे लगभग 60 से लेकर के 80 PRIVATE COLLEGE भरना। और अगर किसी के 80 से कम है कॉलेज परसेंटेज, तो उसे 120 कॉलेज जो है प्राइवेट के भरने हैं, है ना, लगभग लगभग। और इससे भी नीचे हैं तो मैं तो कहता हूं सारे ही प्राइवेट भरना, है ना, बिल्कुल जी। अब देखिएगा, अब एक चीज और है जो मैं बताना चाहता हूं, है ना, जो एससी और एसटी के बच्चे हैं, एससी एसटी के जो लड़कियां हैं एससी एसटी कैटेगरी की, है ना, अगर मैं लड़कियों की बात करूं एससी एसटी कैटेगरी की जो बायो की गर्ल्स हैं, है ना, या एससी एसटी कैटेगरी के जो बायो के बॉयज कैंडिडेट हैं, मैं उनकी भी यहां पर बात करना चाहता हूं। अगर उनके परसेंटेज 85 प्लस हैं, है ना, और वो केवल अगर गवर्नमेंट कॉलेज भरना चाहे तो भर सकते हैं, 85 या 88 प्लस है तो वो गवर्नमेंट केवल भर सकते हैं, है ना। और अगर बॉयज कैंडिडेट हैं और वो 92 प्लस हैं तो वो केवल गवर्नमेंट भर सकते हैं, ओनली गवर्नमेंट। अदरवाइज, अदरवाइज उन्हें गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों ही भरने चाहिए। अब परसेंटेज जैसे जैसे आपके कम हो बच्चों, वैसे वैसे प्राइवेट ज्यादा भरने हैं आपको। क्लियर बात है? बिल्कुल। अब देखो प्राइवेट ढंग के कॉलेज कौन से हैं, वो तो PRIVATE COLLEGE भरने कब है? PRIVATE COLLEGE सर भरने तो 9 तारीख को है, तो 9 से पहले मैं बता दूंगा। सर अच्छे जिले कौन कौन से जिनकी जिनकी कॉलेजें ज्यादा बढ़िया है, तो भाई साहब एक तो जयपुर है, इसके अलावा दूसरा जोधपुर है, तीसरा सीकर है, चौथा उदयपुर है, इसके बाद में आपका कोटा है, इसके बाद में बीकानेर है, है ना, इसके बाद में बच्चों आपका, है ना, इसके बाद ये जो है झुंझुनू है, है ना, चूरू है, बीकानेर की बात कर ली, कोटा की बात कर ली, उदयपुर की बात कर ली, है ना। तो ये जिले वो हैं बच्चों, जयपुर, जोधपुर, सीकर, उदयपुर, कोटा, बीकानेर, है ना, ये वो जिले हैं बच्चों। इसी तरह से अलवर, अजमेर, अलवर अजमेर को तो मुझे यहां लिखना है अजमेर, है ना, 6, फिर 7, ये 8, ये 9, ये 10, ये वो 10 जिले हैं बच्चों जहां आपको थोड़ी अच्छी कॉलेजें मिलेगी। टॉप 5 जिले जहां बढ़िया PRIVATE COLLEGE आपको मिल सकती है वो आपके ये है। ये टॉप 5 जिले हैं जहां आपको अच्छी कॉलेजें मिलेगी प्राइवेट की।
है ना। अच्छी प्राइवेट और अच्छी गवर्नमेंट, अच्छी प्राइवेट कॉलेज और अच्छी गवर्नमेंट कॉलेज आपको इन्हीं जिलों में मिलने वाली है, है ना भाई, बिल्कुल। अब सर ज्यादा कट ऑफ इन्हीं कॉलेजों की रहती है बच्चों। अब गवर्नमेंट कॉलेज में एक तो जो जयपुर का कॉलेज है बच्चों, जयपुर, जोधपुर, जयपुर, जोधपुर, सीकर, जयपुर, जोधपुर, सीकर, अजमेर, अजमेर की जो जे एल एन है वो, उदयपुर, उदयपुर, बीकानेर, कोटा, ये जो बच्चों कॉलेजें हैं ना, बीकानेर, कोटा, इन कॉलेजों की जो मेरिट है गवर्नमेंट कॉलेजों की वो थोड़ी ज्यादा रहती है, ध्यान रखना। इसलिए जब भी कॉलेज की चॉइस भरते हो बेटा तो ये गवर्नमेंट कॉलेज चॉइस में नीचे रखना, समझ रहे हो मेरी बात, क्योंकि ये गवर्नमेंट कॉलेज जो है ये 95, 97, 98, 99 ये इस मेरिट पे मिलती है। अगर आपके 85 है, 84 है, 83 है, 82 है, 81 है बायो में, है ना, हो सकता है 70 परसेंटेज वाला भी गवर्नमेंट भर सकता है, कोई मना नहीं करेगा। मैं तो कहता हूं टॉप के ऊपर गवर्नमेंट ही भरो, भले ही 75 परसेंटेज है, भले ही 70 है बायो के अंदर, विशेषकर बायो के बच्चे 75 वाले, 70 वाले, 80 वाले, 85 वाले, और आर्ट्स के बच्चों को भी मैं कहना चाहता हूं मेरे प्यारे लाडलो, कॉलेज आपको भी मिल जाएगा, भले ही आपके 60 है, भले ही आपके 70 है, लेकिन आपको प्राइवेट कॉलेज ज्यादा भरने हैं और गवर्नमेंट कम भरने हैं, ये बात ध्यान रखना। ठीक है कि नहीं है? बिल्कुल ठीक है। अभी तो बहुत सारी काउंसलिंग होगी, first counselling, second counselling, third counselling, है ना, बिल्कुल। अगर कॉलेज लेना चाहते हो और परसेंटेज भी कम है तो भाई साहब प्राइवेट ज्यादा भरना, और परसेंटेज बहुत ज्यादा है, 90 से ऊपर है, 95 से ऊपर है, तो गवर्नमेंट ज्यादा भरना, है ना। और गवर्नमेंट तो कहीं की भी मिले और कोई भी मिले, लेना ही है, लेना ही है गवर्नमेंट तो, है ना, बिल्कुल जी। तो बस मैं यही कहना चाहता हूं। और बाकी मैं एक बात बोलूं आपको, आप जीएनएम करना चाहते हो अच्छी बात है, लेकिन जीएनएम की काउंसलिंग बहुत लंबे समय तक चलेगी, अभी महीने दो महीने चलेगी, तो इस दो महीने घर पे फ्री मत बैठो। अगर आपके परसेंटेज 70 से कम है, 60 से कम है, या आर्ट्स में भी आपके परसेंटेज 60 से कम है, 70 से कम है, है ना, तो आप कोई ना कोई पढ़ाई स्टडी करते रहो। अगर साइंस के बच्चे हो तो आप BSC नर्सिंग के लिए भी प्रवेश परीक्षा है आगे 4 महीने बाद, एम्स वाला एग्ज़ाम है, राजस्थान वाला एग्ज़ाम है, वो भी तो देना ही है। अगर बायो का बच्चा है तो क्यों नहीं देना चाहिए, तो उसकी तैयारी अभी से करते रहो।
कल को अगर बच्चों सपोज करो कि मान लो अपने एक दो नंबर से अपन पीछे रह जाए या अपने को मनपसंद जीएनएम की कॉलेज ना मिले तो अपन BSC नर्सिंग में भी ट्राई कर सकते हैं। तो इसलिए घर पे फ्री बैठने से अच्छा है कि तैयारी भी साथ में करते रहो, मेहनत करते रहो, पढ़ने में कोई नुकसान नहीं होगा। घर पे सेल्फ स्टडी करते रहो, खुद से स्टडी नहीं होती है तो अपने Vijay Education app के अंदर ऑनलाइन बैच लेके पढ़ते रहो, है ना। आज अगर आप BSC नर्सिंग का मान लो बैच ले लेते हो और दो महीने BSC नर्सिंग के बैच में पढ़ते हो, कल आपका जीएनएम में एडमिशन हो गया तो आप अपना बैच जो है जीएनएम में ट्रांसफ़र करवा लेना, ये जीएनएम का बैच है इसमें बदलवा देना, अलग से कोई चार्ज ही नहीं लगेगा। तो आज आप नौ सौ नब्बे रुपये दे करके अगर Vijay Education app का BSC नर्सिंग प्रवेश परीक्षा का बैच लेकर के पढ़ना शुरू कर देते हो और एक डेढ़ महीने बाद, दो महीने बाद आपको जीएनएम का बढ़िया कॉलेज मिलता है तो जीएनएम फर्स्ट ईयर में बदलवा देना, और अगर मन पसंद नहीं मिलता है तो अपने चार महीने बाद BSC नर्सिंग की प्रवेश परीक्षा दे देना, है ना। ये भी आपके पास ऑप्शन है, है ना, बिल्कुल। अब मेरे से कुछ बच्चे कल पूछ रहे थे कि सर हम जीएनएम कर रहे हैं, सर सही तो है ना? बिल्कुल सही है। मेडिकल फील्ड में कोई भी कोर्स बुरा नहीं होता, याद रखना। मेडिकल फील्ड का हर एक कोर्स अच्छा है। जो कोर्स कह रहा है ना बुरा है, वो व्यक्ति को खुद को समझ नहीं है। हाँ, हम ये कह सकते हैं कि नर्सिंग फील्ड में सबसे अच्छा है ना ग्रेजुएशन कोर्स ही होगा, वो BSC नर्सिंग है, लेकिन जीएनएम भी अच्छा है और एएनएम भी अच्छा है। मेडिकल फील्ड है भाई, बेरोजगारी नहीं है इस फील्ड में, है ना। तो बच्चों आज के लिए इतना ही, थैंक यू, जय हिंद। और मैं समय समय पे जानकारी आपको देता रहूंगा, आप काउंसलिंग करवाओ, खुद भी जागरूक रहो, औरों को भी जागरूक करो। थैंक यू, जय हिंद, बेस्ट ऑफ लक।